और चलिए अब रुख करते हैं जोतपूर का जहांपर आज एक हाथसा हुआ है दरसल जोतपूर के मंडोर रोड पर निमबा निमबेडी रेलवी क्रॉसिंग के पास पत्रों से भरे ट्रक ने शात्रा को चपेट में ले लिया चात्रा की मौके पर ही मौध हो गई शव जार्खन के जाची निवासी 19 वर्षिय आफ्रीन का है जो FDDI की चात्रा थी आफ्रीन ने 5 दिन पहले ही अड्मिशन लिया था सूजना पर पहुँचे पुलिस ने शव को MG अस्पताल की मौचरी में रखाया है पुलिस ने ट्रक चाला को किरपतार कर ट्रक भी सब्त कर लिया बता दे कि इस सड़क पर 5 दिनों में ये दूसरा हाथसा है इसे पहले रविवार को सड़क हाथसे में युवक की जान चली गए थी स्थानी लोगों ने मौके पर स्पीड ब्रेकर बरवाने की मांग की है तो जोदपूर का ये मामला है जहाँ पर एक पत्थर से भरे ट्रक ने चात्रा को चपेक मिले लिया और जुरान चात्रा की मौके पर ही मौत हो गए बता दे कि इस सड़क पर पाँच दिनों के भीतर ये दूसरा हाथसा है और इससे पहले रविवार को भी एक युवक की जान चली गए थी यहाँ पर और लोग जो है यहाँ के स्थानी लोग जो है वो लगातार यहाँ पर स्पीड ब्रेकर बनवाने की मांग कर रहे हैं जोतपूर का इमामला है जोतपूर के मंडोर रोड का जहाँ पर रेल्वेक क्रॉसिंग के पास पत्रों से भरा ये ट्रक जसने शात्रा को अपनी चपेट में ले लिया बता दे की राची निवासे है 19 वर्ष्य आफ्रेइन FDDI की चात्रा है बाज दिन पहले ही अड्मिशन लिया था लेकिन ट्रक ने चात्रा को अपनी चपेट में ले लिया